हेलो, गुड इवनिंग, आप सभी का स्वागत है हमारे नए वीडियो में। देखिए दोस्तों, आज हम इस वीडियो में BPSC 101 के प्रीवियस ईयर के Question Paper को देखेंगे और लास्ट में आपको फाइव ईयर के Question Paper दिखाने वाला हूं। ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है। बीए पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स के जो स्टूडेंट हैं और आपका जो पहला एग्जाम होगा, आपकी जो पहली बुक है BPSC 101, उसके प्रीवियस ईयर के Question Paper को देखेंगे। इसकी मैंने क्लासेस भी पढ़ा रखी है, जो कि अगर आप जाएंगे तो हमारे चैनल पर आपको मिल जाएगा, जैसे BPSC 101, BPSC 102, BPSC 103 और BPSC 104। ये मैंने आपकी सारी क्लासेज आपको मैंने पढ़ा रखी है और यहाँ पर जाकर के आप क्लासेस को देख सकते हैं। दो ढाई घंटे में मैंने पूरा बुक्स ही पढ़ा रखा, वो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप उसको देख लेते हैं कम से कम समय में और फटाफट सिर्फ दो ढाई घंटे में पूरी किताब कंप्लीट हो गई है, उससे अगर आप देख लेंगे तो मैं कह सकता हूं कि आपका साठ से सत्तर नंबर इजी आसानी से आ जाएगा। और चलिए मैं आप सभी को क्वेश्चंस दिखाता हूं, क्योंकि एग्जाम में क्वेश्चन किस टाइप से आते हैं और Question Paper किस टाइप से इग्नू में आता है, और हिंदी इंग्लिश दोनों मीडियम में मैं आपको Question Paper दिखाने वाला हूं। यहाँ पर देखिएगा, ठीक है, ऑनर्स राजनीतिक विज्ञान यानी पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स, और ये दिसंबर 2022 का Question Paper है, ठीक है। आपकी बुक का नाम है BPSC 101 राजनीतिक सिद्धांत की समझ। इंग्लिश मीडियम में भी मैं आपको Question Paper दिखाऊंगा, ठीक है। देखिएगा, आपका जो एग्जाम होगा हंड्रेड मार्क्स का पेपर होता है, सौ नंबर का एग्जाम होता है और तीन तीन घंटे का एग्जाम होगा। BPSC वन जीरो का वन जीरो वन का जो एग्जाम रहेगा आपका तीन घंटे का पेपर रहेगा, सौ नंबर का पेपर होगा। और यहाँ नोट्स पढ़ना बहुत इंपॉर्टेंट है, कभी भी एग्जाम देना जाना तो नोट्स जरूर पढ़ना। यहाँ पर क्या लिखा, प्रत्येक भाग में से दो प्रश्न को चुनना है और टोटल पांच क्वेश्चन लिखने हैं। देखिए एक चीज मैं बता दूं आप सभी को ना, एग्जाम में टोटल पांच फाइव क्वेश्चन लिखने हैं, यानी पांच क्वेश्चन लिखने रहते हैं और एग्जाम में टोटल आठ क्वेश्चन आता है, आठ में से पांच लिखना है और चार चार क्वेश्चन का दो पार्ट बना हुआ है, यानी एक में से दो करना है, दूसरे में से दो करना है। और सभी प्रत्येक क्वेश्चन जो ना बीस बीस नंबर के रहेंगे, चार सौ वर्ड लिमिट रहने रहने वाली है। और बीस नंबर के क्वेश्चन के लिए आपको कम से कम चार से पांच पेज लिखना पड़ेगा। कितना लिखना पड़ेगा? चार से पांच पेज लिखना पड़ेगा। इतना चार से पांच पेज का मतलब हो जाता है कि किसी पेज के आगे और पीछे, इस प्रकार से मैं बोल रहा हूं, ठीक है। अब चलिए मैं सभी क्वेश्चन दिखा देता हूं, सभी क्वेश्चन को नोट डाउन कर लो या इनको कहीं पर लिख लीजिए या इनका स्क्रीनशॉट ले लो, इनको सेव कर लीजिए। क्वेश्चन आते हैं, रिपीट होते हैं और बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाले हैं। सबसे पहले देखिएगा पार्ट वन में क्या है हमारा, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट क्या है, राजनीतिक सिद्धांत और अन्य परस्पर संबंधित शब्दों की बीच संबंधों के बीच संबंधों पर चर्चा कीजिए। यानी राजनीतिक सिद्धांत के साथ अन्य जो संबंधित शब्द हैं उनके बीच संबंध क्या बताना है। यहाँ पर जो टेन मार्क्स लिखा है, यहाँ पर टेन नहीं बल्कि ये सारे ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स के हैं। जहां पर टेन लिखा है वहां पर ट्वेंटी रहेगा और जहां पर फाइव लिखा होगा वहां पर टेन रहेगा, ठीक है। तो इसको ठीक कर लेना। दूसरा क्वेश्चन हमारा क्या है, राजनीति क्या है, स्पष्ट कीजिए। ये सारे क्वेश्चंस मैंने पढ़ा रखे हैं। अगर आप चैनल पर जाओगे तो प्लेलिस्ट में पॉलिटिकल साइंस के पॉलिटिकल साइंस ओनर प्लेलिस्ट में जाएंगे तो BPSC 101 जो मैंने बुक पढ़ा रखी उसमें सारे क्वेश्चन मैंने बता रखे हैं। तो राजनीति क्या स्पष्ट कीजिए, बीस नंबर का क्वेश्चन होगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर थ्री क्या है, कल्याणवाद पर एक टिप्पणी कीजिए। ये भी बीस नंबर का क्वेश्चन है, दस नहीं दस को गलत प्रिंट हुआ है तो बीस लिख ली मान लीजिएगा। चौथा हमारा क्वेश्चन क्या है, वर्ग संघर्ष क्या है, विस्तार से बताइए। यानी यहाँ पर आपसे क्या पूछा गया है, वर्ग संघर्ष के बारे में, और वर्ग संघर्ष आपको बताना है। पार्ट दो में देखिए, यानी चार क्वेश्चन पार्ट वन में, इसमें से आपको या तो दो कर दो या तो तीन कर दो। अगर यहाँ पर तीन किया तो दूसरे में से दो करना, यहाँ पर दो किया तो अगले में से तीन करना होगा। पार्ट सेकंड में देखिएगा क्वेश्चन नंबर फाइव क्या है, निम्नलिखित में से प्रत्येक पर 200 शब्दों में आपको क्या करना है, टिप्पणी लिखना है। और यहाँ पर टेन टेन करेगा, यानी टेन नंबर का का है और टेन नंबर का खा, यानी टोटल बीस का हो जाएगा ना। तो पहला क्या है, राजनीतिक रूढ़िवाद, इस पर दस नंबर का आपको नोट्स लिखना है। और दूसरा आपका क्या है, नारीवाद की पहली लहर, इस पर भी दस नंबर का आपको दस नंबर के लिए दो पेज लिखना पड़ेगा, इससे ज्यादा मत लिखना, ठीक है। नेक्स्ट देखिएगा हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है, निम्नलिखित में से प्रत्येक पर 200 शब्दों में संक्षिप्त टिप्पणी लिखनी है, ठीक है। और ये भी टेन टेन मार्क्स का रहेगा, जैसे का ये भी टेन मार्क्स का है, ठीक है, और खा जो रहेगा ये भी आपका टेन मार्क्स का रहेगा, टोटल बीस का हो जाएगा। और एक चीज मैं बता दूं, अगर आप पांचवा छठा क्वेश्चन जिसमें ये टिप्पणी आती है पांच दस दस नंबर की, इसको आपको दोनों लिखना पड़ेगा। ऐसा नहीं कि आपको एक आता हो तो आप एक लिख दिए, दोनों लिखना पड़ेगा। जैसे इसमें का क्या है, जीन फ्रैंकोवा, ठीक है, और दूसरा क्या है बहुत इंपॉर्टेंट है, जैसे प्रतिक्रियात्मक और वास्तविक लोकतंत्र, इसको आपको टिप्पणी लिखना है। सातवां हमारा क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट देखिएगा, लोकतंत्र में विभिन्न प्रकार के प्रतिनिधित्व की चर्चा कीजिए। यानी लोकतंत्र जो होता है उसमें किस प्रकार के प्रतिनिधित्व की चर्चा की गई बताना है। बीस नंबर का क्वेश्चन है, गलत गलती से दस लिखा है, सारे बीस हैं, ठीक है। और अगला हमारा जो क्वेश्चन आएगा क्वेश्चन नंबर एट देखिएगा, लोकतंत्र और चुनाव पर टिप्पणी कीजिए। भाई लोकतंत्र और चुनाव किस प्रकार से संबंधित है, इन पर आपको क्या करना है, टिप्पणी करना है। ये भी बीस नंबर का। तो इस प्रकार से आपके एग्जाम में आठ क्वेश्चन आते हैं, दो पार्ट में डिवाइड रहेगा, जिसमें से आपको पार्ट वन में चार क्वेश्चन, पार्ट टू में चार क्वेश्चन, और आपको टोटल फाइव करना है। पार्ट वन में से दो क्वेश्चन, पार्ट टू में से दो क्वेश्चन, एक क्वेश्चन किसी किसी में से कर दो, चाहे वन से या पार्ट टू में से। अब चलिए मैं इसका इंग्लिश मीडियम वाला भी दिखा देता हूँ, सेम Question Paper रहेगा, सिर्फ लैंग्वेज का फर्क है। इंग्लिश मीडियम के लिए देखेगा जो स्टूडेंट है, BPSC 101 political science honours दिसंबर 2022 2020, 100 मार्क्स का पेपर होगा आपका भी।
ती, तीन घंटे की टाइमिंग, फाइव क्वेश्चन आपको अटेम्प्ट करना। आप सभी क्वेश्चन को नोट डाउन कर लीजिए। क्वेश्चन नंबर फर्स्ट ये भी ट्वेंटी मार्क्स का है। क्वेश्चन नंबर सेकंड ये भी आपका ट्वेंटी का ही रहेगा, गलती से मिसप्रिंट हुआ है, टेन लिखा हुआ है। क्वेश्चन नंबर थ्री इसको नोट डाउन कर लीजिएगा और आपका क्वेश्चन नंबर फोर इसको भी आप नोट डाउन कर लीजिएगा, ये भी ट्वेंटी, सारे ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स के हैं। नेक्स्ट हमारा रहेगा क्वेश्चन नंबर फाइव जो रहेगा, इसमें ए एंड बी दोनों को आपको लिखना पड़ेगा एग्जाम के लिए, टेन टेन मार्क्स का रहेगा, ठीक है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, क्योंकि हिंदी में मीडियम में मैंने क्वेश्चन बता रखी, इसलिए इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट के लिए मैं आपको क्वेश्चंस दिखा देता हूं, अगर किसी को लैंग्वेज की थोड़ी सी फर्क दिक्कत है तो। क्वेश्चन ए देखिएगा, सिक्स में ए एंड बी दोनों पर टिप्पणी करनी है टेन टेन मार्क्स की। Question number seven note down कर लीजिए, अभी सारे टेन मार्क्स के हैं। और क्वेश्चन नंबर एट ये भी आपका ट्वेंटी मार्क्स का होगा। तो ये आठ क्वेश्चन इस टाइप से आते हैं। चलिए एक साल का तो मैंने आपको प्रीवियस ईयर को Question Paper दिखा दिया, अब मैं आपको दूसरा Question Paper दिखा देता हूं। देखिएगा ये हमारा नेक्स्ट Question Paper है, दूसरा Question Paper आ गया। यहाँ पर देखिएगा BPSC 101, ठीक है, ये जून 2022 का Question Paper है, वो दिसंबर 2022 का था ये जून, क्योंकि इग्नू में दो बार एग्जाम होता है, इस यूनिवर्सिटी में हर छह महीने के बाद पेपर होता है, तो दिसंबर वाला था, ये जून वाला पेपर है। यहाँ पर देखिएगा BPSC 101 राजनीतिक सिद्धांत की समझ, एग्जाम सौ नंबर का होगा, तीन घंटे का पेपर होगा। गाइडलाइन सब में वही सेम है कि आपको 400 शब्दों में लिखना, 20 अंक का लिखना और पांच क्वेश्चन करने हैं। क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है। पहला क्वेश्चन देखिएगा, लोकतंत्र के प्रतिक्रियात्मक और वास्तविक आयामों की चर्चा कीजिए। तो लोकतंत्र का वाला जो चैप्टर है इसको मैंने पढ़ा रखा है, अगर आप इस वीडियो को देखेंगे, इस वाली वीडियो को देखेंगे तो आपको मिल जाएगा BPSC 101 में एक ही वीडियो में मैंने पूरी बुक पढ़ा रखी, इस वीडियो को देख लेना, जिससे आप मेरे चैनल पर मिल जाएगा, ठीक है। यहाँ पर अगर जाएंगे तो पढ़ा रखा। दूसरा क्वेश्चन देखिएगा हमारा क्या है, प्रतिनिधि प्रतिनिधित्व के उदार सिद्धांत की जांच कीजिए। सभी क्वेश्चन 20-20 नंबर के हैं। तीसरा क्वेश्चन देखिएगा, लोकतंत्र का संभ्रांतवादी दृष्टिकोण क्या है, व्याख्या कीजिए, ठीक है। चौथा क्वेश्चन हमारा रहेगा, राजनीतिक भागीदारी को प्रभावित करने वाले कारकों पर एक टिप्पणी लिखिए, यानी इस पर क्या करनी है आपको, टिप्पणी लिखनी है। क्वेश्चन नंबर फाइव जो रहेगा टिप्पणी करने के लिए है, इसमें टेन टेन मार्क्स का रहेगा, देखिएगा दोनों का और ख, ठीक है, टिप्पणी करनी 200 शब्दों में। का क्या है, नागरिकता की अवधारणा का विकास, और खा का रहेगा राजनीतिक सिद्धांत के मिलते जुलते शब्द। पहला जो क्वेश्चन था राजनीतिक सिद्धांत आया था, मिलते जुलते शब्द। इस Question Paper में अगर आप देखेंगे, ये जो Question Paper मैंने दिखाया था, यहाँ पर है ना क्वेश्चन, देखिएगा राजनीतिक सिद्धांत अन्य परस्पर संबंधित शब्दों की संबंधों की चर्चा कीजिए, वही क्वेश्चन यहाँ पर घुमा करके टेन मार्क्स में दे दिया है, तो क्वेश्चन रिपीटेड होते हैं। अगला क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिएगा, 200 शब्दों में इसको भी टिप्पणी लिखनी है टेन टेन मार्क्स की। रोल्फ मिलीबैंड का राज का दृष्टिकोण बताना है, और खा क्या, कल्याणवाद, कल्याणवाद उसमें भी आया था ना, अभी मैंने आपको जो Question Paper दिखाया था उसमें भी कल्याणवाद था। तो अगर आप देखेंगे तो इग्नू में क्वेश्चन रिपीट होते हैं, देखो कल्याणवाद यहाँ पर भी है ना, तो अभी जो मैं आपको कल्याणवाद रिपीट हो रहा क्वेश्चन ना, तो इस प्रकार से, तो कल्याणवाद टेन मार्क्स में आ गया, कहीं पर ट्वेंटी में आ सकता है। क्वेश्चन नंबर सेवन देखिएगा, काल्पनिक और वैज्ञानिक समाजवाद पर टिप्पणी कीजिए। आठवां क्वेश्चन हमारा क्या है, एक रूढ़िवादी विचारक के रूप में एडम बर्क की जांच कीजिए। तो टोटल आठ क्वेश्चन है, ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स का आता है। चलिए मैं इसी का आपको, जो मैं आपको दिसंबर का दिखा रहा हूं, इसी का इंग्लिश मीडियम वाला Question Paper मैं आपको दिखा देता हूं। तो यहाँ पर देखिएगा इंग्लिश मीडियम वाले स्टूडेंट के लिए BPSC 101, ठीक है, जून 2022 का पॉलिटिकल थ्योरी 100 मार्क्स का एग्जाम होगा, थ्री आवर्स की टाइमिंग रहेगी, फाइव क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, ट्वेंटी मार्क्स का रहेगा, फोर हंड्रेड वर्ड लिमिट रहेगी। क्वेश्चन नोट डाउन के लिए पहला क्वेश्चन देख लीजिएगा, सेकंड क्वेश्चन इसको भी नोट डाउन कर लीजिएगा, थर्ड क्वेश्चन इसको भी नोट डाउन कर लीजिएगा, क्योंकि हिंदी मीडियम में दिखा चुका हूं। क्वेश्चन नंबर फोर इसको भी देख लीजिएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर फाइव में टिप्पणी नोट्स लिखने, short note A and B पर, इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स है ए एंड बी पर, ठीक है। क्वेश्चन नंबर सेवन भी है, इसको सारे ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स से नोट डाउन कर लीजिएगा। और नेक्स्ट रहेगा हमारा क्वेश्चन नंबर एट, इसको भी नोट डाउन कर लीजिएगा, ठीक है। क्वेश्चन नंबर एट, अभी तक मैं आपको दो साल के क्वेश्चन यानी दो दिखा दिए, अब मैं आपको तीसरा Question Paper भी दिखा देता हूं, ठीक है। तो यहाँ पर देखिएगा हमारा नेक्स्ट तीसरा Question Paper आ गया। अभी तक मैंने आपको दो Question Paper दिखा दिए, सारे क्वेश्चन नोट डाउन कर लो। देखो क्वेश्चन रिपीट हो रहा ना, दिखा दिया ना, ठीक है। रिपीट बहुत होते हैं इग्नू के एग्जाम में। यहाँ पर देखिएगा BPSC 101, ये दिसंबर 2021 का Question Paper है। राजनीतिक सिद्धांत की समझ, 100 मार्क्स का पेपर, तीन घंटे का पेपर, पांच क्वेश्चन, वही सारे सब में नोट सेम है। क्वेश्चन देखिएगा, पहला क्वेश्चन क्या है, लोकतंत्र और मतभेद पर टिप्पणी कीजिए, यानी लोकतंत्र वाले चैप्टर से क्वेश्चन बहुत आते हैं। अगला क्वेश्चन देखिएगा, लोकतंत्र में सक्रिय और निष्क्रिय भागीदारी क्या है, व्याख्या कीजिए। सभी के सभी 20 नंबर के क्वेश्चन है। अगला देखिएगा, लोकल और मफ के उत्तर आधुनिकतावाद के विचारों की जांच कीजिए। लाक और माफ के उत्तर आधुनिकतावादी जो विचार हैं, इनकी आपको क्या करनी है, जांच करनी है। तीन क्वेश्चन हो गए, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखिएगा, यहाँ पर चौथा क्वेश्चन है, राजनीतिक सिद्धांत के अनुभवजन्य दृष्टिकोण की चर्चा कीजिए। राजनीतिक सिद्धांत वाला जो चैप्टर बहुत इंपॉर्टेंट, इससे क्वेश्चन आते ही आते हैं। पांचवा क्वेश्चन देखिएगा, रोल्फ मिलीबैंड पर राज्य पर दृष्टिकोण। यहाँ पर क्वेश्चन रिपीट हुआ ना, अभी मैंने रोल्फ मिलीबैंड को लेकर के जिक्र किया था। यहाँ पर देखोगे अभी जो मैंने आपको दिखाया था रोल्फ मिलीबैंड, ये आ गया ना, रोल्फ मिलीबैंड के राज्य के दृष्टिकोण क्या है। और यहाँ पर भी देख रहे हो रोल्फ मिलीबैंड का पूछ लिया राज्य पर दृष्टिकोण। तो इस प्रकार से क्वेश्चन रिपीट होते हैं इग्नू में। खा देखिएगा, पुरातन उदारवाद टिप्पणी करनी है दस दस नंबर की। क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिएगा, ऐतिहासिक भौतिकवाद टिप्पणी करनी है। और दूसरा क्या है, परिस्थिति जन्य रूढ़िवाद, इंपॉर्टेंट है। सातवां क्वेश्चन देखिएगा, नारीवाद की प्रथम लहर, क्वेश्चन रिपीट हुआ ना, नारीवाद की प्रथम लहर यहाँ पर जो Question Paper दिखा था इसमें था आपको।
यहाँ है नारीवाद की नारीवाद की पहली लहर यहाँ पे मिल गया ना। तो इस प्रकार से अगर मैं बोलूं तो इग्नू में क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, जैसे नारीवाद की पर, वहां पर दस मार्क्स का था, यहाँ पर ट्वेंटी मार्क्स का है। ये ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन। सातवां क्वेश्चन देखोगे नारीवाद की प्रथम लहर, वहां पर दस का था। तो इग्नू में इस प्रकार से क्वेश्चन रिपीट होते हैं ना, मैं आपको प्रूफ भी दिखाते चल रहा हूँ। क्वेश्चन नंबर एट देखिएगा, मिशेल फूको की एक उत्तर आधुनिक विचार के रूप में जांच कीजिए, ठीक है। ये तो टोटल आठ क्वेश्चन हो गए ना। अब मैं इसका इंग्लिश मीडियम वाला भी दिखा देता हूं। तो यहाँ पर देखिएगा BPSC 101 eight दिसंबर 2021 का Question Paper है, हंड्रेड मार्क्स का एग्जाम होगा, थ्री आवर्स का एग्जाम। यहाँ पर क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट को नोट डाउन कर लीजिएगा, क्वेश्चन नंबर सेकंड को, क्वेश्चन नंबर थर्ड को, इसका स्क्रीनशॉट ले लेना जो इंग्लिश मीडियम का स्टूडेंट है। Question number four, question number five में ए एंड बी, ठीक है, और क्वेश्चन नंबर सिक्स में ए एंड बी को नोट डाउन, और क्वेश्चन नंबर सेवन और क्वेश्चन नंबर एट इसको नोट डाउन कर लीजिएगा। तो मैंने अभी तक आपको लास्ट फोर ईयर के Question Paper दिखा दिए। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे रखा है, वहां से जाकर के मैंने क्लास पढ़ा रखी है पूरी, अच्छे से पढ़ लीजिए और आपका एग्जाम आसानी से बहुत अच्छे से जाएगा। बाकी मैं पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स के जो स्टूडेंट है उनके लिए मैं ग्रुप भी बना दिया हूं, आप ग्रुप को भी जाकर के ज्वाइन कर सकते हैं, आपको व्हाट्सएप ग्रुप मिल जाएगा, वहां से आप मेरे को कुछ पूछना चाहते हैं जरूर पूछ सकते हैं। अब देखिएगा ये चौथा Question Paper मैं आपको दिखाता हूं। अभी तक मैंने आपको तीन Question Paper दिखाए थे, अब हमारा क्वेश्चन नंबर फोर आ गया, देखिएगा BPSC 101, ये कब का Question Paper है? दिसंबर 2020 का Question Paper है। देखिएगा कब का, दिसंबर। यहाँ पर देख BPSC 101 राजनीतिक सिद्धांत की समझ, हाँ अधिकतम अंक सौ यानी सौ नंबर का पेपर है, तीन घंटे का पेपर होगा। वही है, आपको पांच क्वेश्चन लिखने हैं, चार सौ वर्ड में लिखने हैं, ट्वेंटी ट्वेंटी मार्क्स के सभी क्वेश्चन है। अब क्वेश्चन देखिएगा, पहला हमारा क्वेश्चन क्या है, राजनीतिक सिद्धांत के मानक दृष्टिकोण की चर्चा कीजिए। भाई राजनीतिक सिद्धांत बहुत इंपॉर्टेंट आता जरूर है। अगला क्वेश्चन क्या देखिएगा, राज्य क्या है, विस्तार से लिखिए, इंपॉर्टेंट हो सकता है। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन देखिएगा, तीसरा क्वेश्चन क्या है, नव उदारवाद पर टिप्पणी कीजिए, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, नोट डाउन कर लीजिएगा। चौथा क्वेश्चन क्या है, लोकतंत्र पर मार्क्सवादी सिद्धांत की चर्चा कीजिए। सभी के सभी बीस नंबर के क्वेश्चन है, चार क्वेश्चन हो गए। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन देखिएगा, क्वेश्चन नंबर फाइव, इस पर टिप्पणी करनी है आपको टेन टेन मार्क्स है। जैसे खा है राजनीतिक रूढ़िवाद, ये दस नंबर का क्वेश्चन हो जाएगा आपका, ठीक है। अगला जो इकोलो, इकोलॉजिक नारीवाद क्या होता है, ये भी दस मार्क्स का। तो नारीवाद वाला देखो बार बार रिपीट हो रहा, राजनीतिक रूढ़िवाद भी आ रहा, तो क्वेश्चन इग्नू में रिपीट्स होते हैं, ठीक है। अगला देखिएगा, नेक्स्ट हमारा जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर सिक्स देखिएगा, निम्नलिखित पर संक्षिप्त टिप्पणी कीजिए, ठीक है। यहाँ पर देखो उत्तर आधुनिकता आ गई ना, तो उत्तर आधुनिकता भी रिपीट हो रहा क्वेश्चन ना, मैंने आपको दिखाया था। तो उत्तर आधुनिकता जैसे क्वेश्चन रिपीट हो रहे हैं, ये क्वेश्चन रिपीट हुआ ना टेन मार्क्स में। और अगला क्या है, लोकतंत्र के प्रकार क्वेश्चन नंबर फर्स्ट मैंने आपको दिखा था लोकतंत्र के प्रकार का भी क्वेश्चन रिपीट हो रहा, तो रिपीटेड क्वेश्चन भी बहुत सारे आते हैं, इसलिए ये चार Question Paper, चार पांच Question Paper मैं दिखा रहा हूं, ये आपको समझने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो सकता है कि इग्नू में क्वेश्चन किस प्रकार से पूछे जाते हैं। सातवां क्वेश्चन देखिएगा हमारा क्या है, प्रतिनिधित्व का अतिवादी सिद्धांत क्या है, व्याख्या कीजिए। ठीक है, ट्वेंटी मार्क्स सभी ट्वेंटी ट्वेंटी के हैं। आठवां क्वेश्चन जो रहेगा देखिएगा, लोकप्रिय संप्रभुता पर एक टिप्पणी कीजिए, भी ट्वेंटी मार्क्स का क्वेश्चन है। देखिएगा जिसमें का और ख लिखा है वो दस दस नंबर का हो जाएगा, का दस का ख दस का, और आपको दोनों लिखना है। जिसे पांचवा क्वेश्चन छठा क्वेश्चन में आपको अगर लिखते हो तो का भी लिखना पड़ेगा खा भी लिखना पड़ेगा, ऐसा नहीं जैसे आपको एक आता दूसरा नहीं आता, तो ऐसा नहीं करना है, आपको दोनों ही लिखना पड़ेगा, क्योंकि पेयर में लिखना पड़ेगा, बीस नंबर का टोटल लिखना पड़ेगा। ठीक है, और इसका इंग्लिश मीडियम का भी मैं आपको दिखा देता हूं, आप सब आ, सोचेंगे कि इसका इंग्लिश मीडियम क्यों नहीं दिखाया, तो यहाँ पर देखिएगा, इसका भी देख लीजिएगा, BPSC 101, ठीक है, दिसंबर 2022 का, दिसंबर 2020 यानी 2020 का Question Paper है, 100 मार्क्स का एग्जाम होगा, थ्री आवर्स का एग्जाम होगा। ठीक है, फाइव क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, 2020 मार्क्स का क्वेश्चन रहेगा, 400 लिमिट लिखनी है। सेक्शन वन देख लीजिएगा, क्वेश्चन नंबर फर्स्ट, ठीक है, क्वेश्चन नंबर सेकंड भी, question number third note down कर लीजिएगा, क्वेश्चन नंबर फोर, ठीक है। नेक्स्ट हमारा रहेगा सेक्शन सेकंड में क्वेश्चन नंबर फाइव जो रहेगा देखिएगा, क्वेश्चन नंबर फाइव में ए एंड बी है, टेन टेन मार्क्स करेगा और दोनों को अटेम्प्ट करना पड़ेगा। ठीक है, सेक्शन बी भी। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर सिक्स, इसमें भी शॉर्ट नोट लिखना है आपको, ए एंड बी पर दोनों पर लिखना पड़ेगा। नेक्स्ट हमारा क्वेश्चन नंबर सेवन रहेगा और क्वेश्चन नंबर एट रहेगा। तो इस हिसाब से मैंने आपको लास्ट फाइव ईयर के Question Paper दिखा दिए हैं, चार पांच साल के। ये जो Question Paper है इनको नोट डाउन कर लीजिएगा। और आप अगर हमारे चैनल पर जाएंगे, अगर जैसे जैसे ही आप चैनल पर जाएंगे तो आप यहाँ पर देखो चैनल पर चले जाइए। चैनल पर जाने के बाद आपको प्लेलिस्ट में जाना है। आप जैसे प्लेलिस्ट में जाएंगे, ठीक है, प्लेलिस्ट में जाने के बाद आपको यहाँ पर अगर देखोगे ना, यहाँ पर लिखा है ना पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स, तो पहली ही यहाँ पर जो आपको लिखा है ना पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स, ठीक है, इस पे जाना है। और यहाँ पर जा करके आप, आप चाहे BPSC 101, BPSC 102, BPSC 103 और BPSC 104, इन सारी वीडियोस को आप जरूर देख सकते हैं। और मैंने पूरी बुक ही आप देख सकते हैं। BPSC 101 दो घंटे सैंतीस मिनट में पूरा किताब पढ़ा दिया। BPSC 102 दो घंटे से भी कम में पूरी बुक मैंने पढ़ा दी है। BPSC 103 ये भी दो घंटे दो मिनट में पढ़ा दिया था। और BPSC 104 इसको भी मैंने दो घंटे से कम में पढ़ा दिया। तो आप इन सारी वीडियोस को जाकर के देख सकते हैं, ये आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। अगर आप BPSC 101 ये फुल बुक की वीडियो है, इनको देख लोगे तो आपका एग्जाम आसानी से जरूर निकल जाएगा, आपको किसी प्रकार की समस्या का सामना नहीं करना पड़-, पड़ेगा। तो आप जाकर के चैनल की प्लेलिस्ट जाइए, होम वीडियो शॉर्ट्स लाइव, यहाँ पर प्लेलिस्ट पर जाना और प्लेलिस्ट में पॉलिटिकल साइंस ऑनर्स पर चले जाना, वहां पर आपको ये सारी वीडियो मिल जाएगी।
डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी मैं लिंक दे दूंगा, वहां से भी आप लोग जा करके वीडियोस को देख सकते हैं। चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और सारी वीडियो देख लेना। अगर मैंने व्हाट्सएप ग्रुप का लिंक दे दिया है, ग्रुप को भी ज्वाइन कर लेना। वीडियोस को देखने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। Thank you so much. जय हिंद, जय भारत।